Hello everyone, welcome to our YouTube channel ITI Education. तो आप सभी को पता होगा आज बजट पेश हुआ है और यहाँ पे आईटीआई विद्यार्थियों के लिए क्या घोषणाएँ हुआ है, मैं आप लोग को ऑडियो क्लिप अटैच कर दूंगा। जो माननीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी के द्वारा जो बजट पेश किया गया है उसमें आईटीआई विद्यार्थियों के लिए भी घोषणाएं हुआ है। तो मैं आप लोग को वो ऑडियो जोड़ दूंगा, तो आप लोग सुन लीजिएगा। मैं अभी आप लोग को एक आर्टिकल भी दिखाऊंगा जिसमें आईटीआई विद्यार्थियों के लिए जिक्र है, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो गाइज़ जितने भी कैंडिडेट आज का वीडियो नहीं देख रहे होंगे, पहले ही आप लोग से निवेदन है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यार बहुत सारे वीडियो हम लोग मतलब बनाते हैं लेकिन आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, बस वीडियो देख के चले जाते हैं। सब्सक्राइब करने में क्या दिक्कत है, नीचे रेड कलर से लिख कर आ रहा होगा, आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोग सब्सक्राइब तो कर ही सकते हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। पहले मैं आर्टिकल दिखा देता हूँ, देन आप लोग क्लिप भी सुन लीजिएगा जो आज पेश किया गया है, मैं आप लोग को क्लिप लगा दूँगा। तो गाइज़ ये मनी कंट्रोल का ये देख सकते हैं आर्टिकल है, यहाँ पे देख सकते हैं बजट 2022 ड्रोन शक्ति से जुड़ा बड़ा ऐलान, सर्विस के रूप में बढ़ावा देगी सरकार। वित्त मंत्री ने कहा कि ऐसे स्टार्टअप को बढ़ावा दिया जाएगा जो विभिन्न एप्लीकेशंस के जरिए ड्रोन शक्ति को सुविधाजनक बनाएंगे। तो यहाँ पे कुछ उल्लेख है, यहाँ पे देख सकते हैं वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने मंगलवार को पेश आम बजट 2022-23 में ड्रोन शक्ति को बढ़ावा देने का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि इसके तहत ऐसे स्टार्टअप को बढ़ावा दिया जाएगा जो विभिन्न एप्लीकेशंस के जरिए ड्रोन शक्ति को सुविधाजनक बनाए जाएंगे। वित्त मंत्री ने ड्रोन के एक सेवा के रूप में आगे बढ़ाने का उल्लेख किया। उन्होंने कहा कि इसके लिए सभी राज्य के चुनिंदा आईटीआई में स्किलिंग से जुड़े जरूरी कोर्स शुरू किए जाएंगे। इससे पहले सरकार ड्रोन तकनीक को मॉडर्न रूप में देने के लिए पहल कर चुकी है। ड्रोन शक्ति का ऐलान भी उसी का एक हिस्सा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो आईटीआई के राज्य, सभी राज्य के जो सभी मतलब कि राज्य है उनका जो चुनिंदा आईटीआई है उसमें आप लोग का स्किलिंग का कोर्स शुरू किया जाएगा ड्रोन से रिगार्डिंग। यहाँ देख सकते हैं ऊपर में मैंने आर्टिकल पढ़ के दिखाया हूँ, जो ड्रोन से ड्रोन का कोर्स आप लोग को हो सके तो आईटीआई में जोड़ दिया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं, या हो सके अलग से कोर्स इसके लिए लॉन्च किया जाएगा जो शॉर्ट टर्म कोर्स होती है वो आईटीआई कॉलेज में हो सके जोड़ दिया जाएगा, या अलग से आईटीआई कॉलेज में ड्रोन का आप लोग को कुछ नॉलेज दिया जाएगा। तो ड्रोन के रिगार्डिंग जो ड्रोन शक्ति योजना है उनके रिगार्डिंग यहाँ पे आईटीआई में जो राज्य का चुनिंदा आईटीआई है उनमें ये कोर्स मतलब कि जोड़े शुरू किए जाएंगे, ये स्टेटमेंट आया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो ड्रोन शक्ति का जो मतलब कि योजना है उनके रिगार्डिंग। तो यहाँ पे यही एक इम्पॉर्टेंट डिसीजन हुआ है आईटीआई वालों के लिए। इसके लिए ज़रूरी कोर्स हो शुरू किया जाएगा, हो सके शॉर्ट टर्म कोर्स हो या उसी में ऐड करके मतलब जो स्टूडेंट लेते हैं करते हैं उनको मतलब कि नॉलेज दिया जाए। ये आने वाले समय पता चलेगा, लेकिन ये घोषणा हुआ है। मैं भी ऑडियो आप लोग को सुना देता हूँ जो माननीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी का ऑडियो है, तो आप लोग सुन लीजिएगा, ठीक है।
Skilling programs and partnership with the industry will be reoriented to promote continuous skilling avenues, sustainability and employment, employability. The National Skill Qualification Framework will be aligned with dynamic industry needs. Digital ecosystem for skilling and livelihood, the Desh Stack e-portal will be launched. This aims to empower citizens to skill, reskill or upskill through online training. It will also provide API-based trusted skill credentials, payment and discovery layers to find relevant jobs and entrepreneurial opportunities. Startups will be promoted to facilitate Drone Shakti through varied applications and for drone as a service. In select ITIs in all states, the required courses for skilling will be started.